Tonk Rajasthan का इतिहास। यहां पर किल्हनदेव, रूपवाल, डूंगर सिंह, राजकुमारी ताराबाई, कल्याण सिंह, जगन्नाथ सिंह, राव सुरतान जैसे योद्धाओं ने न सिर्फ सोलंकी वंश की आन बान शान को कायम रखा, बल्कि समस्त हिंदुत्व की रक्षा के लिए अपनी मातृभूमि की समय समय पर रक्षा हेतु हंसते हंसते बलिदान दे दिया। आओ हम बात करते हैं उस समय की जब टोडा में चित्तौड़गढ़ जैसा भीषण नरसंहार हुआ अकबर और मानसिंह के द्वारा। नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Bajrang Prajapati एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूं एक और ऐतिहासिक और दिलचस्प किस्सा लेकर। दोस्तों, आज का किस्सा मैं आपको सुनाने जा रहा हूं वह हमें हमारे एक फैन ने सजेस्ट किया है, जो शब्दबाण चैनल के सब्सक्राइबर भी हैं और वीवर भी हैं, जिनका नाम है वीरेंद्र सिंह सोलंकी बन्ना, जो मेवाड़ जिला राजसमंद में रहते हैं। सबसे पहले उनको धन्यवाद कहना चाहूँगा कि उन्हें मुझे इस काबिल समझा और हमें इस ऐतिहासिक जगह के बारे में अवगत कराया और इसकी पूरी जानकारी हमें दी। हम उनका बार-बार धन्यवाद देते हैं और इस वीडियो में आप उन्हें देख भी सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे Tonk Rajasthan के इतिहास की। अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। टोडा रियासत पर समय समय पर कई राजवंशों की राजधानी रह चुका है, जैसे सोलंकी, चौहान, परमार, सिसोदिया जैसे राजवंशों ने राज किया है। सबसे लंबा राज्य सोलंकी वंश का यहां पर रहा है 1303 से लेकर 1650 के लगभग। 15वीं और 16वीं शताब्दी में टोडा सोलंकियों की राजधानी भी रह चुका है। सोलंकी वंश के समय टोडा नगरी में बहुत से ऐतिहासिक स्थल बनाए गए, जिनका साक्ष्य आज भी टोडा Tonk दे रहा है। यहाँ पर एक से बढ़कर एक योद्धाओं ने जन्म लिया। न सिर्फ राजपूतों ने युद्ध भूमि में अपनी तलवारबाजी दिखाई, बल्कि ताराबाई सोलंकी जैसी क्षत्राणियों ने भी अपने जन्मभूमि टोडा के लिए युद्ध के मैदान में तलवार चलाई है। आज Tonk का हर स्तंभ, नदियां, मंदिर, महल, बावड़ियां, छतरियां, तालाब, रूसी रानी महल, यानी वह महल जहां पर रानियां रूठ जाती थी तो कुछ समय एकांत बिताने के लिए चली जाती थी, इत्यादि सोलंकी वंश का खुला प्रमाण देते हैं। यहाँ पर किल्हन देव, रूपवाल, डूंगर सिंह, राजकुमारी ताराबाई, कल्याण सिंह, जगन्नाथ सिंह, राव सुरतान सिंह जैसे जैसे योद्धाओं ने न सिर्फ सोलंकी वंश की आन बान शान को कायम रखा, बल्कि समस्त हिंदुत्व की रक्षा के लिए अपनी मातृभूमि की समय समय पर रक्षा हेतु हंसते हंसते बलिदान दे दिया। आज हम उसी समय की बात करेंगे जब अकबर और मानसिंह ने इस जगह पर चित्तौड़गढ़ जैसा भीषण नरसंहार किया था। अकबर, मानसिंह और अकबर के सेनापतियों ने मेवाड़ और मारवाड़ जैसी बड़ी बड़ी राजपूती रियासतें जीत ली। इसके बाद अकबर का हौसला और बढ़ गया था। तब उसने सोचा कि अब जो बची हुई छोटी छोटी रियासतें हैं उनके राजाओं को आगरा बुलाकर मेवाड़ का कत्लेआम और Mughal सल्तनत की तेज गति से फैल रहे राज्य बताए जाएं और सभी छोटी और बड़ी रियासत के राजा को मुसलमानों की ताकत बताई जाए। अकबर ने सभी छोटी छोटी रियासतों के राजाओं को मैत्री का पत्र लिखा और अपने सेनापतियों द्वारा भिजवा दिए। उनमें से एक थी Tonk रियासत। इस समय यहाँ के राजा थे राव जगन्नाथ सिंह सोलंकी, जो कि बहुत बुद्धिमान, वीर, चतुर, हर कला में निपुण उनके बड़े पुत्र कुंवर कल्याण सिंह जी थे। कुंवर कल्याण सिंह जी भी अपने पिता की तरह समझदार, बुद्धिमान, वीर और चतुर थे। यह वह रियासत है जिसे अकबर का सेनापति और मानसिंह कछवाहा नहीं जीत पाया था। तब अकबर ने मानसिंह से पूछा, क्या इतना ताकतवर है Tonk रियासत कि हमारी Mughal सल्तनत के बहादुर योद्धा भी उसे हमारी सल्तनत का हिस्सा नहीं बना पाए? तो मानसिंह ने अपना सर नीचे कर लिया और कोई जवाब नहीं दे सका। तो वो थी टोडा रियासत, जिला Tonk. टोडा महल के एक और बड़ा तालाब तो दूसरी ओर घना जंगल और ऊंची ऊंची पहाड़ियां हैं। उन पहाड़ियों से दूर बैठा दुश्मन भी नजर आ जाता है। उस समय यहाँ राव जगन्नाथ सिंह थे। टोडा राव जगन्नाथ सिंह जी को कहीं पर भी आना जाना कम पसंद था, इसलिए उनके पुत्र कुंवर कल्याण सिंह सोलंकी राज्य का मेल मनमुटाव से लेकर हर कार्य खुद करते थे। कुंवर कल्याण सिंह जी एक बहादुर, समझदार, चतुर थे, इसलिए उनके पिता राव जगन्नाथ सिंह जी ने अपना सारा कार्य उनके पुत्र कुंवर कल्याण सिंह को सौंप दिया था। अकबर के सेनापति और मान सिंह ने पूरी कोशिश कर ली, मगर Tonk को नहीं जीत पाए। आखिर में अकबर ने Tonk को दोस्ती करने हेतु राव जगन्नाथ सिंह जी को एक पत्र लिखा, लेकिन राव जगन्नाथ सिंह जी ने पुत्र कुंवर कल्याण सिंह जी की वार्तालाप हेतु जाते हैं। राव जगन्नाथ जी के पुत्र कुंवर कल्याण जी वार्तालाप के लिए गए। कुंवर कल्याण जी के साथ दो राज्य गोलंदा और बीजापुर के राजा भी गए। उस समय टोडा के कुंवर कल्याण सिंह जी ने अकबर के सामने अपना प्रस्ताव रखा कि हम अकबर को अपना मित्र कैसे मान लें, जबकि आमेर के राजा भारमल जी भी उनके साथ मित्रता करने आए थे और तुमने उनकी ही बेटी से शादी कर ली। चित्तौड़गढ़ में अभी हाल ही में हुआ भीषण नरसंहार किया गया। हम कैसे मान लें कि हमारी आन बान शान के साथ अकबर नहीं खेलेगा। तभी अकबर ने उन दो वीरों जयमल मेड़तिया और पत्ता चुंडावत की आगरा में जो मूर्तियां बनवाई, तीनों राजाओं को दिखाई और कहा, अब दिखावे के लिए मूर्तियां बनाई गई ताकि राजपूत राजाओं को लगे कि अकबर किसी तरह का रक्तपात नहीं चाहता है, और यह सिद्ध किया कि अब वो किसी राजपूत की आन बान शान से नहीं खेलेगा और बिना युद्ध के ही बाकी राजपूत राजाओं को अपना मित्र बनाकर Mughal सल्तनत को फैलाना चाहता था।
बिना किसी का नुकसान हुए ही एकता का सूत्रधार का नाटक कर Tonk, गोलुंदा और बीजापुर के राजाओं को दिखाई और अपने झूठे झांसे देकर अपना मित्र बना लिया। लेकिन फिर भी यह मित्रता मुगलों और Tonk के सोलंकी के बीच ज़्यादा देर तक नहीं रही। जिस समय कुंवर कल्याण सिंह जी अपनी बहन का रिश्ता लेकर आमेर गए, तब वो आमेर में अपने कक्ष में बैठे बैठे चित्र बना रहे थे। तब काली शाही का एक धब्बा कुंवर कल्याण सिंह के कुर्ते पर गिर गया। जब चित्रकला करके वो कक्ष से बाहर आए तो मानसिंह द्वारा सोलंकी वंश पर टिप्पणी की गई। अब तो सोलंकियों के भी काला लग गया। यह कुंवर कल्याण सिंह जी को सही नहीं लगा। तब कुंवर कल्याण सिंह सोलंकी ने टिप्पणी की, यह तो स्याही का धब्बा है, धोने से साफ़ हो जाएगा। लेकिन आपने तो अपने घर की बेटी मुगलों को दी है, वो काला कैसे धुलेगा? और कुंवर कल्याण सिंह जी आमिर से Tonk वापस आ गए। तब मान सिंह ने अकबर का सहारा लिया और सोलंकियों की रियासत टोडा पर हमला कर दिया। रात के घने अंधेरे में जब चाँद बादलों के पीछे छिप जाता है, तब Mughal सैनिक उस अंधेरे की आड़ लेकर आगे बढ़ते और इसी तरह वे लोग धीरे धीरे महल के नज़दीक पहुँच गए। उस समय अकबर खुद अपनी सेना का नेतृत्व कर रहा था और मानसिंह के साथ आया था, लेकिन टोडा राव जगन्नाथ सिंह जी भी बहुत चतुर और एक वीर योद्धा थे। उन्होंने पहले ही अपने राज परिवार के सभी बाल बुज़ुर्गों को महल से बाहर भेज दिया था और अपने सैनिकों को पहाड़ पर निगरानी हेतु खड़ा कर दिया, लेकिन अंधेरे की आड़ में कोई नज़र नहीं आया और कब Mughal सेना महल के करीब पहुँची इसकी भनक भी नहीं लगी। किसी को तब मान सिंह ने ज़ोर से हुंकार भरते हुए कुंवर कल्याण सिंह सोलंकी को कहा, आप अपनी जिस लड़की की शादी मुझसे करवा रहे थे, आप उसे बादशाह अकबर के साथ विवाह कराओ या फिर हमसे युद्ध करो। तब कुंवर कल्याण सिंह जी ने युद्ध करना उचित समझा और देखते ही देखते रात भर में हज़ारों मुगलों के बीच में सैकड़ों की संख्या में सोलंकी Rajput सैनिकों ने लड़ते हुए वीरगति प्राप्त की। यह घटना तब की है जब महाराणा प्रताप जंगलों में भटक रहे थे। सोलंकियों के समय यह राज्य सांभर, मांडलगढ़, नैनवा, नागौर, जालोर दही, इंदौर, मालवा, गुजरात का कुछ भाग तक सोलंकियों का राज्य फैला हुआ था। 1303 से लेकर 1650 ईस्वी तक यहाँ सोलंकियों का राज्य कायम रहा और 15वीं तथा 16वीं शताब्दी तक यह राज्य सोलंकियों की राजधानी बना रहा। नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ हमारी आज की यह वीडियो आपको बेहद पसंद आई होगी। ऐसी ही अन्य वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल शब्दबाण को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी एक और ऐसे ही दिलचस्प किस्से के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।